सपा मुखी अकलेश यादो की बैठक समाप्त हो गई है और विधायक रविदास मनोत्रा बैठक से बाहर निकले हैं विधायक जी बैठक में किनकिन मुद्धों पर चर्चा हुई चुनाव आयोग ने समाजवादी पार्टी को जो नोटिस दी थी उसका जबाब त्यार करने के लिए समाजवादी पार्टी के वरिष्ट विधायकों की एक बैठक दो घंटे हुई इसमें समाजवादी पार्टी के रास्टी अध्यक्ष मानि अकलेश यादो जी लगातार हम लोग ये प्रमार देने का काम करेंगे कि 2022 के विधान सभाद चुनाव से में बड़े पैमाने पर हम लोगों के वोटों को काटने का काम हुआ है सबसे पहले चुनाव आयोग ने 15 जनवरी 2021 को एक वोटों का पकाशन किया था और ये गोशना की थी कि 2021 एलेक्षन एयर है और उसके बाद कोई भी नाम काटने का दिकार किसी को नहीं होगा बिना फारम साथ जमा किये हुए कोई नाम नहीं कटेगा और उसके बाद फारम साथ जमा करने के बाद उसके घर पर उचस्पा होगा उसके बाद फिर जो एयरो है उसके आफिस में चस्पा होगा उसके बाद डाग द्वारा उस आदमी को खबर की जाएगी कि आपका नाम क को जो अंतियम लिस्ट प्राइश हुई उसमें बहुत लोगों के नाम काड़ दिये गए थे हम प्रमार यह देंगे कि 15 जनवरी 2021 को वोटर लिस्ट में जिनके नाम थे उनके नाम किस आधार पर काड़ दिये गए और वो नाम पांच जनवरी 2022 की सुची में क्यों नहीं थे य सबूतों के साथ एफिट लगा करके हम कहेंगे कि ये बड़े पैमाने पर धांदली हुई है बारती अंता पार्टी की सरकार के कहने पर अधिकारियों ने समाजवादी पार्टी के वोटों को काटने का काम किया बड़े पैमाने पर दलित लोगों का पिश्वड़े वर के लोगों का और मुस्रिम्स लोगों का बोट काटने का काम इस सरकार में वा भा निकाय चुनाओं को लेकर बीचर्चा हुई new निकाय चुनाओं में समाजवादी पार्टी के रास्टिय ध्यक्ष ने जहां जहां चुनाओं समाजवादी पार्टी का यह प्रयास है कि निकायक चुनाव में सापा का पर्चम लहराई जनता समस्याओं से परसान है, किसी भी नगर निगम में कही कोई काम नहीं हो रहा है लखनव नगर निगम में पिछले एक डिवर साल से एक इड भी रखने का काम नहीं हुआ है ना कोई नाले साप हुए है, ना कई रोड बनी है, ना कोई गली बनी है जनता का जीवन दुबर हो गया है इसलिए जनता परिवर्तन और बदलाओ करने का काम करेगी समाजवादी पार्टी का पर्चम लड़ाएगा निकाय चुनाओं में प्रतियाशियों के चैन की परक्रिया क्या होगी? जिसका अच्छे रंग से काम हो रास्टी अध्यक का चुनाओं हो गया प्रदेश अध्यक भी चुनलिये गये लेकिन संगठन के जो धाचा है वो अभी नहीं बनाए पूरी तरह से जिला अध्यक्ष महानागर अध्यक्ष ये कब तक बन जाएंगे? रास्टी अध्यक्ष जी का चुनाओं हुआ उसके बाद चुनाओं हुआ प्रदेश क्याध्यक्ष जी का और उसके बाद हम लोगों का ये दुरभाग था कि समाजवादी पार्टी के सरक्षक, हम लोगों के नेता, धरते, पुत्र, आदरनिये, मुलायम स्यादों जी का ध्यानत हो गया, जिसके कारण से पिछले एक मेने में पार्टी में कोई कारण नहीं हो पाया, अब अखलेश जादों जी आ गये हैं, बहुत जल्दी ही कमेटियां बननी सुरू हो जाएंगी. जिलाद्ध्यच और महानगरद्ध्यच के कोई मानक तरह हैं? जिल्म पर अंकुष लगने का काम करेगी और विनेत्वारी जी चुनाओ जीतेंगे, तो भारती जनता पार्टी की सरकार पर की दमन पर के जुल्म पर अंकुष लगने का काम होगा, जो लगातार महेंगाई बढ़ रही है, बिरुज़गारी बढ़ रही है, उसको उस पर अंकुष लगने का काम होगा. इसलिए जनता से अपील है कि एक बिधायक बनने से न समाजी परसकार बनने वाली है, न समाजी बाज़पा की बनी हुई है. लेकिन एक बिधायक के जीतने से बाज़पा की सरकार पर कोई सर नहीं पड़ेगा, लेकिन बाज़पा की सरकार पर हम लोग अंकुष लगाने में काम्याब हो जाएंगे. अखले शादों वहाँ परचार करने के लिए नहीं गया, इसको लेकर बड़े सवाल उठ रहे हैं. वहाँ की छिती जनता है, वो चुनाओ लड़ रही है, और मुझे विश्वास है कि जनता जो है वो विनेतवारी को अपना वोट देने का काम करेगी, जिससे प्रदेश सरकार पर अंकुष लगने का काम होगा. महशुकिया समाजवादी पार्टी के वरिष्ट विधायक रविदास मनुत्रा जी थे हमारे साथ, और आज बैठक में महत्पूर्ण मुद्दो पर चर्चा हुई, चाहे वो निर्वाचा नायोग को सबूतों के साथ सारे दसावेश प्रसुत करना हो, या फिर नगर निका का चैन भी कैसे होगा, किस तरह से होगा, निकाय चुनाव में प्रतियाशियों का चैन कैसे होगा, इस पर एक रूप रेखास तै की गई है, कैमरा से होगी प्रमोट के साथ विवेक त्रिपार्टी एपीपी गंगा लखना हो, समाजवादी पार्टी के वरिष्ट विधाय इन तमाम विश्वों पर चर्चा होती रहती है, आज सबसे ज्यादा चर्चा तो उस बात की है, जो वोटर लिसे नाम काटने का आरोप लगा है, समाजवादी पार्टी ने उसको लेकर एक दो पन्ने का फॉर्म भी टूइट किया है, देखिए हम लोग तो आज जो बैठे थे, वो बैठे थे कि जो हम लोगों का संटन है आगे, वो कैसे मजबूत हो, संटन कैसे बने कैसे किन लोगों का और उसमें जिम्यदारी दी जाए, बहुत की जो सूची वनी है हम लोगों की कारकरताओं की, उनको भी जाच कनने का उनुने दुष्त करने पर आरो तमाम पा इमांदारी हम लोगों को आई जे प्रिभारी दी गई उसकों लोगी मांदारी से निरवा करेंगे निश्थ रूप से समाजवादी पार्टी पिछले छे महीने पहले से पूरी मजबूती से निकाइज चुनाओं की तैयरी कर रही है और वारान शिका में वहां का प्रिभार और समाजवादी पार्टी आने अले इस इस्थानी निकाय की चुनाओं को पूरी दमखम और मजबूती से लड़ेगी एक अच्छा निर्णे और जनादेश लेकर करके आईगी प्रत्याशियों के चैन का क्राइटेरिया क्या होगा टिकाउ हो जनता में उसकी छवी अच्छी हो और मजबूती से चुनाओं को लड़ सके संगर्शील बिल्गूल जो मजबूत होगा वही संगर्शील होगा टिकाउ हो समाजवादी पार्टी के विचार धारा का हो और जनता में उसकी छवी अच्छी हो यह तमाम चीजों को देखा जाएगा पसपार कॉंग्रेस बीच पार्टी और हमारे नेता अदलनी अखलेस यादू जी हैं जो हर मुकाम पर पूरी मजबूती से आज भाजपा को टकर दे रहे हैं और मैं समझता हूं कि आने अले दिनों जो निकाई चुनाओं होगा अदलनी अखलेस यादू जी के निर्तुत में उतर पदेश में जिन्दगिरी जी के मिर्तु के बाद ये चुनाओं हो रहा है समाजवादी पार्टी और समाजवादी पार्टी के एक एक कारकरता और प्रतियासी ने मजबूती से चुनाओं लड़ा है हमें भरोसा है कि गोला की जनता वो समाजवादी पार्टी को जनादेश और वहाँ पर जिताने का काम करेगी। पाठी एबीपी गंगा आला लखना होगा एबीपी गंगा खबर आपकी जवाब की